मित्रों सबसे पहले आप सबको मेरा हार्दिक नमस्कार इसके बाद मेरी इच्छा है कि मैं आप लोगों के साथ अपने को स्वरचित दोहे अस्तूत करूँ सुनने का कश्ट करें देखें मेहंदी कर से छूटती पर रह जाता रंग हरी पत्या लाल रंग चित्त हो गया दंग गोरी छत पर बैठ कर करती रही सिंगार हमसे तो बंदर भले करते थे दीदार हमसे तो बंदर भले करते थे दीदार अब गोरी हुई सलाज तो कर बैठी कर ओट गोरी हुई सलाज तो कर बैठी कर ओट मन मुहित तन तरंगित फिदे हरस लह लोट मन मुहित तन तरंगित फिदे हरस लह लोट धमर फूल के लोब में चक बेठा अंगार धमर फूल के लोब में चक बेठा अंगार होना था फिर राखनी हुआ उचित ब्योहार फूल फूल उड़ता रहा रसन कहीं था बिन्न ठक कर जब भवरा गिरा कली कली थी खिन्न अंगूरी कायालिये सुभगे अधिक नडोल रित वशंत जब जाएगी काम करेगा मूल पूर पूर शे शहद हो तपक रहा है ने आँखे मदमक्खी हुई तडप रही है दें अब वैठ खेत की मेर परूँ हाँ गंगू अपने युवा साथियों से कहना है कि बैठ खेत की मेर पर देखन उसकी राह पहुच गई घर पिया के सज तेरी परवास पहुच गई घर पिया के सज तेरी परवास धन्जला